Hello everyone, welcome to Biopool. If you like the videos present on my channel, please like, comment, share and subscribe. हमारा next topic है Chemical Enzymes and Other Bioactive Molecules Plus Microbes and Sea-Wish Treatment Plant. यह हमारी Part 2 वीडियो है इस चाप्टल की. तो सबसे पहले यह पढ़ेंगे कि जो माइक्रोब्स हैं वो हमारी किस तरह से हेल्प करते हैं? वेरियस केमिकल प्रड़क्ट और एंजाइम्स बनाने में वो भी कमर्शियल और इंडस्ट्रियल लेवल पे, लाज अमाउंट में इन सबस्टेंस को हम कैसे प्रड़्यूस करते हैं इन माइक्रोब्स की हिल्प से. तो ये चार माइक्रोब्स आपके बुक में भी मेंशन हैं, मैंने इनको टेबिलर फॉर्म में किया है ताकि आपके लिए लर्न करना भी इजी हो, बोड्स के लिए भी और नीट के लिए भी. तो सबसे पहले जो हमारा ओर्गानिजम है वो है एसपर्गिलस नाइगर, तो ये इसका सैंस्टिफट नेम है, second column है हमारा classification का, कि वो बेक्टेरिया, फंगाय है, वो ओर्गानिजम या माइक्रोब, फंगर्स है, बेक्टेरिया है, कौन से टाइप का है जुनसे हम प्रड़ एक्स्ट्राक्ट कर रहे हैं तो आपका फॉर्स्ट और्गानिजम इस्पर्गिलस नाइगर है जो कि एक फंगस है और इससे हम कौन सा प्रड़क्ट एक्स्ट्राक्ट कर रहे हैं और आपने मीट के पेपर में देखा भी होगा यह क्वेशन कई बार पूछा गया है नेक्स्ट इस एसी टो बाक्तर एसीटी एक बेक्टेरिया है जिससे हम आसेटिक आसर एक्स्ट्राक्ट करते हैं नेक्स्ट इस कॉलिस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिसम यह भी बेक्टेरिया है जिससे हम ब्यूटाइरिक आसर एक्स्ट्राक्ट करते हैं फोर्थ इस लाक्तो बेसिलस एसिदो फाइलस यह बेक्टेरिया है जिससे हम लाक्तिक आसर एक्स्ट्राक्ट करते हैं आपके ये चार बेक्टेरिया हो गए, आपके चार और्गानिजम्स हैं, जिनका साइंटिफिक नेम दिया है, क्लासिफिकेशन, प्लस उनसे एक्स्ट्राक्ट, जो प्रड़क्ट हैं, उनके नाम, तो आपको ये मैच दो फॉल्लॉइं से लिंदर ब्लांक किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, कि अगर आपको हो सकता है, साइंटिफिक नेम ना दे और्गानिजम्स का, और क्लासिफिकेशन और प्रड़क्ट दे दें, तो आपको बताना पड़ेगा कि साइंटिफिक नेम क्या है, तो ग्वेशन किसी भी तरफ के फॉर्म में आ सकता है, इंडस्ट्री में बहुत important role play करती हैं तो अब यहां पर यह important role play करें इथनॉल production के लिए तो अब हम कुछ microbes दिखेंगे जो help करते हैं various enzyme production के लिए तो first is आपका है जैसे की lipases है lipases are enzyme है और वो कहां use हो रहे हैं आपके detergent industry में which is helpful in removing oil stains from the laundry इसके अलावा आपके दो और enzyme है जैसे pectineses और proteases तो यह दोनों enzyme कहां use हो रहे हैं आपकी जो fruit juice industries हैं वहां पर जो आपके bottled juice होते हैं आप देखते होगे आप लोगों ने सबने bottled juice mostly पिया भी होगा जिस है tropicana, real और यह सब तो यह juice कितने clear होते हैं इसमें कोई pulpy part नहीं होता बट जो juice आप घर पे निकालते हैं उसमें पुरे fibers, pulp और यह सब कुछ होता है तो यह ऐसा क्यों हैं क्योंकि जो आपके bottled fruit juices हैं उन्हें treat किया जाता है पेक्टीनेज और proteases से जिसकी वजह से आपका market का जो juice है वो बहुत clear दिखता है ठीक है next चीज है आपका streptokinase तो देखा आप देख सकते हैं जिसके लास में एज लगे है एज लगा, it means it's an enzyme, तो आपका streptokinase एक enzyme है जो की हमने extract किया है bacteria से, bacteria का नाम है streptococcus अब यह जो आपका streptokinase enzyme है इसे हम कहां यूज कर रहे हैं इसे हम यूज कर रहे हैं to remove clot from the blood vessels as a clot buster हमने यूज कर रहे हैं उन patients के लिए who have undergone myocardial infection तो जिन्हें heart attack आया है या ऐसी situations आई हैं कि उन्हें heart attack आ सकता है यह pain है, chest pain है तो उस time based streptokinase को हम use करते हैं to remove the clots क्योंकि clotting होगी तो blood properly flow नहीं कर पाएगा जो एक reason है heart attack का ठीक है, coronary arteries में भी blood flow के block होने की वजह से ही heart attack आता है next is, जो आपका bioactive molecule है, वो है cyclosporine A, अब ये एक immunosuppressive agent है ठीक है, अब immunosuppressive agent हमने जो 8th chapter किया था, उसमें भी discuss किया था immunosuppressive agents वो molecules होते हैं जो आपकी immune system को शांत कर देंगे, shutdown कर देंगे कुछ time के लिए क्योंकि otherwise अगर कोई भी foreign material आपकी body में आएगा, जो self नहीं है, non self है तो आपका immune system obviously उसपे react करेगा तो अब आप देखो, एक immunosuppressive agent हम conservation को देंगे, जिनका transplant हुआ है तो जिनमें कोई organ transplant हुआ है, तो obviously हम उने कोई immunosuppressive agents देंगे ताकि जो transplanted organ है, उसे कोई rejection phase ना करनी पड़े तो आपका जो agent, जो molecule है, वो है cyclosporin A और जो extract किया गया है, fungus से, और fungus का नाम है trichoderma polysporum next आपका product है statin, तो statin वो product है, जो help करता है blood cholesterol को lower करने के लिए तो ये क्या है, blood cholesterol lowering agent है, ये extract किया गया है east से, east का नाम है monascus purpurus तो आपने यहाँ पे 4 products देखे, main statin, जो कि blood cholesterol lowering agent है, cyclosporin A जो कि एक immunosuppressive agent है, streptokinase, जो कि clot buster, as a clot buster removal, remove करता है clot को use किया जाता है, फिर आपने 2 enzymes देखे, pectinases, proteases और lipases तो यहाँ हमने enzymes पढ़े, different chemicals पढ़े और उनका use देखा और वो कहाँ से extract किये जाते हैं, ये भी हमने इस slide में पढ़ा next is microbes in sea waste treatment, ये आपका बहुत ही important topic है sea waste, सबसे पहले समझते हैं, sea waste क्या होता है तो CH वो waste component है, जो generate हो रहा है, cities में, towns में या कोई भी area जो कि जहाँ पर human intervention है, human population है तो obviously वहाँ पर waste generate हो रहा है तो वो waste, जो city, town और कोई भी place जहाँ पर human civilization है वहाँ से जो waste generate होता है, चाहे वो human excreta हो और extra जो भी waste है, water, उसमें water हो, जो मतलब polluted water हो या used water हो, इसके अनावा आपके चीज़े होंगे जो भी polybags, pebbles, कुछ भी जीज़ें जो waste है, जो useful नहीं है it is counted as sewage, तो sewage contain large amount of organic matter तो sewage में काफे सारे सीज़े हो सकती है, organic, inorganic बहुत सारे microbes हो सकते हैं, जो की pathogenic हो सकते हैं pathogenic means those microbes that can cause disease to human ठीक है, तो sewage is treated in sewage treatment plants तो sewage को हम treat करते हैं, sewage treatment plants में ताकि हम जो sewage water है, उसे less polluting बना सके ठीक हैं, तो sewage treatment में हम, sewage treatment किसके through किया जा रहा है done by heteropropic microbes, जो naturally present है sewage water में तो हम यहां microbes की help से ही इस water को clear कर रहे हैं और usable बना रहे हैं तो आपका sewage treatment है, यह दो steps में है major पहला है आपका primary treatment और दूसरा है secondary treatment या फिर biological treatment तो सबसे पहले primary treatment में क्या है, physical removal है large particles आप particles का, तो large particles जैसे की जो पानी में अगर आपको poly bags हैं फिर boxes है, जो भी चीज़े जिसकी पत्थर, गंकर, जो भी मोटी मोटी चीज़े जिससे हम physically remove कर सकते हैं by filtration and sedimentation तो यह आपका physical treatment होता है जिसमें आप large particles को remove कर रहे हो large particles को remove कर रहे हो या फिर debris जो भी waste है which can be removed by filtration and sedimentation तो filtration से आपने यह चीज़ remove करी, sedimentation से जो भी soil, pebbles और यह सब जो settle down हो गए तो वो sedimentation से separate हो गए, इसका मतलब आपने physical removal में जो भी large solid products थे उनको separate कर दिया तो आप जितना आपका solid product separate हुआ उसके बाद जो water आपके पास बचा है that is the supernatant जो अब उपर जो पानी है आपके पास वो क्या है it forms an effluent तो आपका जो पानी है जिसे आपको further और process करना है that is effluent और अब यह जो effluent है हम इसे transfer करेंगे primary settling tank से तो जो next tank के आपका aeration tank वहाँ पे for secondary treatment तो primary treatment में हमने क्या किया सभी जो large particles थे pebbles, soil जो भी चीज़े थी उन्हें remove किया with the help of filtration and sedimentation और आपका जो water हमने next treatment के लिए भीजा उसे हम कहते हैं effluent और effluent को हमने primary settling tank से अब डाला है aeration tank में तो आपका secondary treatment जिसे हम biological treatment भी कहते हैं अब हमने large यहाँ variation आगया aeration tank है तो aeration tank में इसे transfer किया है अब aeration tank obviously जहाँ पे air pump की जा रही है तो वहाँ constantly agitate किया जाएगा mixture या blender जैसे इसे move किया जाएगा और air pump की जाएगी जब air pump करेंगे तो उसकी वजह से क्या होगा आपके aerobic microbes grow करेंगे into flocks अब flocks क्या है flocks means masses of bacteria क्योंकि air pump करने की वजह से आपके aerobic bacteria की growth होगी तो वो faster rate पे grow करेंगे और बड़ा एक mesh work network like structure बना लेंगे associated with fungal filaments तो आपके यह microbes हैं जो large aeration tank में grow कर रहे हैं with the effluent जो की primary आपकी treatment के बाद यहां आया है अब यह microbes क्या करेंगे तो यह microbes जो है आपके aerobic microbes याद रखेंगे secondary treatment में जो आपके aerobic microbes हैं अब यह significantly reduce कर देंगे BOD को BOD is biological oxygen demand तो BOD क्या होता है amount of oxygen that would be consumed उतना amount of oxygen जो consume किया गया है if all the organic matter in one liter of water जितना भी organic matter जो one liter water में present है were oxidized by bacteria और वो oxidized किया गया है bacteria bacteria के through मतलब आपके पानी में जितना भी organic matter है कितने पानी में एक लीटर पानी में जितना भी organic matter है वो oxidized किया गया है by bacteria ठीक है तो अब और वो कैसे by consuming oxygen तो अब यहां पर लिखा ना refers to amount of oxygen that would be consumed तो consume करेंगे जब जितना organic matter जो water में present है उसे oxidize किया जाएगा तो आप देखो next चीज है जो आपका sewage water है उसे तब तक treat किया जाता है जब तक उसका BOD reduce नहीं हो जाता क्योंकि जब तक अब आप पहले दिखो यह आपका sewage treatment plant है ठीक है इस तरह कि आपने देखे भी होंगे आपके cities में होते हैं बड़े sewage treatment plants अब next year जो focus करने वाली है वो है कि हमें BOD क्यों reduce करना है क्योंकि अगर जितना जादा BOD होगा पानी का उतना ही polluting potential होगा जितना जादा BOD उतना गंदा पानी होगा ठीक है उतना polluted water होगा तो हम क्या कर रहे हैं BOD को decrease कर रहे हैं क्योंकि हम भी हमने समझा BOD क्या है amount of oxygen consumed ठीक है अब जितनी जादा oxygen की demand बढ़ती जाएगी ठीक है मतलब क्योंकि oxygen कम हो रहा है क्योंकि ऐसी चीज़े पानी में grow कर रही है या हैं जिने नहीं होना चाहिए तो obviously वो सब चीज़े पानी के जो dissolved oxygen है उसे consume करेंगी जिसकी वज़े से पानी का BOD बढ़ जाएगा मतलब pollution level बढ़ जाएगा क्योंकि वहाँ unwanted चीज़े हैं जो नहीं होनी चाहिए है ना क्योंकि अब वो organism है जो पानी में नहीं रहने चाहिए थे बट वो है और वो oxygen को यूज कर रहे है तो किनके लिए oxygen की कमी हो चाहिए जो natural आपकी fishes aquatic plants हैं उनके लिए कमी होगी पानी में oxygen oxygen की जिसकी वजह से उनकी death होगी तो इसका मतलब आपका water कैसा हो रहा है polluting हो रहा है और उसमें dissolved oxygen का level भी कम है तो हमारा main reason है BOD को reduce करने का ताकि हम उसका polluting potential कम कर पाए तो अब जब आपका BOD significantly reduce हो जाएगा तो वो जो effluent है it is then passed into settling time तो आप देखो primary tank से हमने उसे डाला aeration tank में फिर डाला settling tank में settling tank में अब जो भी bacterial flocks हैं जो अभी produce हुए थे aeration tank में उन्हें allow किया sediment होने के लिए settle होने के लिए तो this sediment is called activated sludge तो इसे हम जा कहते है activated sludge अब इसमें कुछ activated sludge वापस pump किया जाएगा aeration tank में यह variation नहीं है aeration tank में to serve as an inoculum as a starter तो पीछे हमें वापस से और effluent आ रहा है ना उसे भी तो हमें aeration tank में agitate करना है तो थोड़ा सा activated sludge यहां से pass on किया जाएगा into a large tank ठीक है तो थोड़ा सा बेज भी आवापस aeration tank में फिर आपका जो activated जो sorry जो effluent था अब उसे pass कर दिया large tank में तो अभी हमने देखा कि वह आपका activated sludge है उसका कुछ पाथ हमने transfer किया aeration tank में और उसमें से कुछ sludge जो major बात था उसे हमने transfer कर दिया large anaerobic sludge digester ये साथ में anaerobic sludge digester अब वहां कैसे bacteria grow करेंगे anaerobic यहां पर anaerobic anaerobic bacteria grow करेंगे जो digest करेंगे bacteria और fungi को तो during the digestion क्या होगा अब यह anaerobic bacteria क्या produce करेंगे methane hydrogen sulfide carbon dioxide यह सब gases produce करेंगे to form biogas जिसे हम further use कर सकते हैं as a source of energy तो यह आपका जो पूरा यहां पर मैंने different color coded आपको यह बनाया है ताकि easily आप as a summary इसे पूरा पढ़ पाए primary settling tank में क्या हुआ फिर aeration tank में क्या हुआ सेकिंड जो से आपका settling tank है settling tank के अंदर हमारे पास क्या था activated sludge फिर उसके बाद हमने डाला anaerobic sludge digester तो इस तरह से ranking one two three four कौन सा tank first था फिर second third और fourth और हर एक tank में क्या major activities हुई वो भी मैंने यहां color coded कर रखी है तो आप इसको जो हमने अभी पढ़ा इसको और easy way में आप learn कर सकते हैं और अपने exam में भी इस तरह से लिख सकते हैं तो यह आपका पूरा primary treatment है और यहां से आपका secondary treatment है जिसे हम biological treatment भी कह रहे हैं क्योंकि हमने यहां aerobic और anaerobic bacteria का यूज किया है तो next year है क्यों important है water को treat करना तो सबसे पहली बात है कि आप effluent को इसले treat करना चाहते हैं क्योंकि अब वो पानी polluting है अगर आप उसको natural river river streams या water bodies में डाल दोगे तो आपके पानी का pH temperature सब में changes आ जाएंगे जिसकी वजह से वहां रहने वाले आपके natural aquatic animals और plants affect होंगे और उनकी death भी हो सकती है ठीक है तो untreated sewage water को discharge करने के discharge ना करें इसलिए जो ministry of environment and forest है इन्होंने कासी rules and regulation apply किये कि कोई भी river body के पास industry setup नहीं होंगी तो वो untreated water सीवेज water untreated नहीं डाल सकती आपकी नदियों में otherwise उन्हें बहुत ही large fine लगेगा और आपका गंगा action plant और यमुना action plant था उसका major goal ही यह था उसका major aim था कि हमारे countries में जो भी major rivers हैं उन्हें save करना इस वीडियो के notes आपको मिलेंगे बायो पूल के telegram channel पे और इसका link आपके लिए नीचे description box में है Thank you for watching the video